कि आपको कितना अपना टारगेट रखना है, कितना मार्क्स अचीव रखने का टारगेट रखना है, जिसमें कि आप अपना टारगेट Percentile अचीव कर लो। तो आप जो केमिस्ट्री है ये मीडियोकर से डिफिकल्ट, इस दिन में अगर आप रोज आठ नंबर का भी पढ़ लेते हो तो 160 नंबर 160 मार्क्स बेटा अभी भी आपके हाथ में है। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद एकदम मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल संकल्प भारत जेई में। और आज इस वीडियो में हम आपके लिए Safe Score बेटा डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि क्योंकि इस बार सिलेबस रिड्यूस्ड है और ज्यादा से ज्यादा कैंडिडेट्स अपीयर कर रहे हैं, तो आपको अगर अपना टारगेट Percentile अचीव करना है तो आपको कितना स्कोर टारगेट रखना है, मतलब इस बार कितने मार्क्स पे कितना Percentile आ सकता है January Attempt 2024 JEE Mains में, ये सब बेटा बारी बारी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है MSM sir और ये छोटा सा वीडियो मैंने रखा है। इस छोटे से वीडियो में मैं आपका टारगेट सेट कराने वाला हूं कि आपको कितना अपना टारगेट रखना है, कितना मार्क्स अचीव रखने का टारगेट रखना है, जिसमें कि आप अपना टारगेट Percentile अचीव कर लो। तो बच्चों देखो यार, ये जो आपका मार्क्स वर्सेस जो Percentile है ये बेटा तीन चीजों पे डिपेंड करता है। वो तीन चीजें हैं क्या? ये भैया जो पहली चीज है वो है पेपर का डिफिकल्टी लेवल, कि पेपर कितना डिफिकल्ट है। अगर पेपर डिफिकल्ट होगा तो कट ऑफ भाई साहब नीचे जाता है, अगर पेपर इजी होगा तो कट ऑफ बच्चों ऊपर जाता है। दूसरी चीज कि कितने कैंडिडेट्स पेपर को दे रहे हैं। अगर बहुत सारे कैंडिडेट्स पेपर को दे रहे होते हैं तो ऐसी सूरत में भी जो कट ऑफ होता है वो भैया ऊपर चला जाता है। अगर कम लोग दे रहे होते हैं पेपर को तो कट ऑफ बेटा नीचे रहता है। और जो तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि प्रीवियस ईयर का ट्रेंड क्या है, पिछले चार या पांच सालों का क्या मार्क्स वर्सेस Percentile का ग्राफ रहा है, यह भी बेटा डिटरमाइन करता है जेईई मेंस में कि इस साल का क्या मार्क्स वर्सेस Percentile हो सकता है। तो बच्चों इस वीडियो में हम इन सब को बारी-बारी डिस्कस करने वाले हैं। तो बच्चों जो पहली चीज है वो है डिफिकल्टी लेवल। मेरी टीम ने पूरा का पूरा 2019 से लेके 2023 तक का एनालिसिस किया कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के पेपर में क्या ट्रेंड था, क्या इजी पेपर था, कब मीडियोकर पेपर आया, कब डिफिकल्ट पेपर आया, और इसके बेसिस पे 2024 का क्या एक्सपेक्टेशन है ये बेटा हमने डिसाइड किया हुआ है। जैसा कि बेटा आप देख पा रहे हो कि फिजिक्स के लिहाज से देखा जाए तो 2019 में बेटा डिफिकल्ट पेपर था, 2020 में मीडियोकर, 2021 में इजी, 2022 में मीडियोकर, 2023 में भी इजी। मतलब आप देख रहे हो कि alternate mediocre easy mediocre easy चल रहा है। और 2024 में बेटा यही एक्सपेक्टेड है कि जो फिजिक्स का पेपर है ये मीडियोकर ही रहने वाला है, बहुत डिफिकल्ट नहीं आने वाला है। लेकिन अगर बेटा हम केमिस्ट्री की बात करें तो देखो केमिस्ट्री में क्योंकि सिलेबस रिड्यूस हुआ है तो इस चीज को भी हमें अपने दिमाग में रखना होगा। तो देखो जो प्रीवियस ईयर जो ट्रेंड केमिस्ट्री का बेटा रहा है, लाइक 2019 में इजी था, 2020 में भी इजी था, 2021 में मीडियोकर, 22 में मीडियोकर और डिफिकल्ट के बीच का था, और 2023 में लास्ट ईयर इजी और मीडियोकर के बीच में था।
लेकिन इस बार सिलेबस रिड्यूस्ड है और नंबर ऑफ कैंडिडेट्स भी थोड़े ज्यादा हैं, तो ये एक्सपेक्टेड है कि इस बार जो केमिस्ट्री है ये मीडियोकर से डिफिकल्ट के बीच में कहीं होगा, मतलब मीडियोकर से हल्का सा ऊपर होगा और डिफिकल्ट के भैया नीचे होगा। मतलब अगर मैं फिजिक्स की बात करूं तो इस साल मीडियोकर की ही संभावना है, लेकिन अगर केमिस्ट्री की बेटा बात करूं तो जो पेपर है ये मीडियोकर और डिफिकल्ट के बीच में होगा, और इसका मेजर जो रीजन है वो ये है क्योंकि केमिस्ट्री में सिलेबस ज्यादा रिड्यूस हुआ है। अगर बेटा मैं मैथ्स की बात करूं, मैथ्स का तो ट्रेंड है या तो पेपर मीडियोकर होता है या तो डिफिकल्ट होता है, जनरली मीडियोकर से डिफिकल्ट के बीच में होता है। अगर मैं यहां पे डिफिकल्ट शब्द बेटा यूज कर रहा हूं तो मैं गलत हो सकता हूं, क्योंकि मैथ्स का पेपर आता तो इजी है लेकिन कैलकुलेशंस बेटा बहुत ज्यादा होती हैं, कैलकुलेटिव पेपर आता है, और इसी की वजह से क्योंकि पेपर आपको तीन घंटे में करना होता है उसकी वजह से बहुत लोगों को टाइम कम पड़ता है। तो भैया मैथ्स का अगर एनालिसिस मैं आपको बताऊं तो ऐसा कोई मेजर सिलेबस का रिडक्शन नहीं है, इसीलिए पेपर आज भी मीडियोकर और डिफिकल्ट के बीच में आने वाला है जैसा आज तक पूछा गया है। मतलब यार 2024 का एक्सपेक्टेशन यही है कि भाई फिजिक्स का मीडियोकर पेपर होगा मेरे बच्चों, केमिस्ट्री का मीडियोकर से डिफिकल्ट के बीच में होगा और मैथ्स का भी मीडियोकर से डिफिकल्ट के बीच में होगा। यानी कि ओवरऑल अगर मैं पेपर की बात करूं तो मीडियोकर से ऊपर होने वाला है, हल्का सा ऊपर होने वाला है। यस, बहुत डिफिकल्ट नहीं होगा, मीडियोकर से भाई थोड़ा सा ऊपर हो सकता है। अब अगर भाई 2022 का अगर आप बेटा ट्रेंड देखो और 2024 का बेटा ट्रेंड देखो तो ये देख के लगता है कि सर ये तो एग्जैक्टली सेम है, यानी कि जैसा मार्क्स वर्सेस Percentile सर हमें यहां पे पता लग रहा है क्या same graph marks versus percentile का 2024 में भी बनने वाला है। तो आंसर है बच्चों नो। आंसर क्यों है नो? क्योंकि भाई 2022 में कम कैंडिडेट्स ने पेपर दिया था, नंबर ऑफ यूनिक कैंडिडेट्स बेटा कम थे, और 2024 में ये नंबर ज्यादा हो गया है, मतलब दोनों का मार्क्स वर्सेस Percentile सेम नहीं होने वाला है। जैसा भाई अगर मैं नंबर ऑफ यूनिक कैंडिडेट्स की बेटा बात करूं, 2018 में लगभग साढ़े दस लाख बच्चों ने पेपर दिया था, 2019 में साढ़े ग्यारह लाख बच्चों ने दिया था, 2020 में वही डेटा कम हो गया था, साढ़े दस लाख के करीब हो गया था, 2021 में साढ़े नौ लाख के अप्रॉक्स था, 2022 में नौ लाख के अप्रॉक्स था, 2023 में ग्यारह लाख के अप्रॉक्स था। तो भाई इस बार जो 2024 में अगर फर्स्ट अटेम्प्ट की बात करूं तो बारह लाख तीस हजार यूनिक कैंडिडेट अभी भी पेपर दे रहे हैं। लेकिन यहां पे मैं ओवरऑल अगर आपसे बात करूं पहला और दूसरा अटेम्प्ट मिला के, तो ये एक्सपेक्टेड है कि लगभग कहीं साढ़े तेरह लाख स्टूडेंट के अराउंड पेपर दे सकते हैं। मतलब पिछले साल से देखा जाए 2023 से लगभग बेटा दो लाख की बढ़ोतरी हुई है, लगभग दो लाख की। और आप देखो अगर 2022 से मैं कंपेयर करूं, जबकि इस बार पेपर देखो यार जैसा 2022 का ट्रेंड है वैसा ही 2024 का भी ट्रेंड हो सकता है।
इन टर्म्स ऑफ डिफिकल्टी। लेकिन भाई नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की बात करी जाए तो यार 2022 से 2023, 2024 तक के सफर में 4 लाख कैंडिडेट्स बढ़ने की पूरी की पूरी संभावना है, क्योंकि कंपटीशन बढ़ रहा है। इसका मेजर रीजन है कि अब की बार जो एनटीए ने क्या किया है कि सिलेबस को रिड्यूस किया है, इसकी वजह से और नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बढ़ गए हैं। और एक और बहुत बड़ा रीजन है कि आज की डेट में ऑफलाइन इंस्टीट्यूट भी बहुत ज्यादा हैं और ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स भी बहुत ज्यादा हैं, इसकी वजह से भी नंबर ऑफ कैंडिडेट्स काफी बढ़ गए हैं। तो सर क्या होना चाहिए सर मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल इस बार 2024 के लिए? तो देखो ये जो पूरा का पूरा आप ट्रेंड देख रहे हो ये जून 2022 का है, ये जुलाई 2022 का है, ये जनवरी 2023 का है, ये फरवरी, ये, ये अप्रैल 2023 का है, ये पूरा एवरेज है। तो ये सब जो लिखा है इसका स्क्रीनशॉट लेके आप पढ़ सकते हो, लेकिन जो मेरा मोटा मोटा आइडिया, आपको इसको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस आप यहां पे एक्सपेक्टेड कट ऑफ बिल्कुल राइट में देख लो, आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है सारी चीज पढ़ के। सिंपल सी चीज है कि जो मेरा एनालिसिस कहता है कि 99.9 परसेंटाइल जितने लोग टारगेट कर रहे हैं, इस बार यह मान के चलना कि 245 प्लस मार्क्स पे अगर आपके 245 से ज्यादा नंबर हैं तब जाके आप 99.9 परसेंटाइल बना सकते हो। बहुत लोग का एम होगा ये 99 परसेंटाइल का। अगर आप 99 परसेंटाइल सोच रहे हो तो भाई इसके बीच में आपको स्कोर करना होगा। अगर 177 से 190 के बीच में अगर आप कहीं स्कोर करते हो तब जाके बेटा आप अपना इतना 99 बेटा स्कोर आप अपना 99 परसेंटाइल आप अपना कर सकते हो। अगर 98 परसेंटाइल की बात करें तो 145 से 158 के अराउंड अगर आपका मार्क्स होगा तब आप इतना स्कोर कर सकते हो। 97 परसेंटाइल के लिए 135 से 137 होना चाहिए। सर 96 के लिए 128 से 132 होना चाहिए। 95 से 122 से 125 के बीच का टारगेट होना चाहिए। 94 के लिए 113 से 116 के बीच का टारगेट होना चाहिए। ऐसे 93 के लिए 106 से 109 के बीच का टारगेट होना चाहिए। सर 91 के लिए 97 से 100 तक का, 100 मार्क्स तक का टारगेट होना चाहिए। और अगर आप 90 परसेंटाइल सोच रहे हो तो ऐसे केस में 90 से 95 के बीच का आपको अपना टारगेट रखना है। तो देखिए मोटा मोटा अगर भाई मैं आपको Safe Score की बात करूं तो Safe Score क्या है? अगर आप 90 परसेंटाइल का Safe Score की बात करें तो सर 90 से 95 नंबर के बीच में आपको सोचना है। और अगर आप प्लान कर रहे हो, प्लान क्या, अगर आपका टारगेट है 99 परसेंटाइल अचीव करने का तो 177 से 190 के बीच का बेटा आपका टारगेट होना चाहिए। अगर भैया मोटा मोटा बताऊं, अगर कोई एक स्कोर मैं आपको बताऊं तो भाई 190 का टारगेट आपको रखना है कि आप 99 परसेंटाइल सेफली अपना सिक्योर कर लो। और अगर आपको 90 परसेंटाइल करना है तो आज भी मैं आपसे बोलता हूं कि कम से कम 100 मार्क्स का बेटा आपको अपना एम रखना है जिसमें कि आप अपना 90 परसेंटाइल सिक्योर कर लो। तो बेटा जितना भी टाइम बचा हुआ है ऐसे रिमेनिंग टाइम में आपको कैसे पढ़ाई करनी, क्या करना है, ये ऑलरेडी मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किया हुआ है।
जाके वो वीडियो देख लो कि, कि आपको किन 10 पॉइंट का आपको खास ख्याल रखना है। जो, जो वीडियो फर्स्ट जनवरी को आया था रात के 9 बजे, उसमें मैंने आपको 10 पॉइंट बताए हुए हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, जिसमें कि आप इजिली अपनी तैयारी को एक माइलेज दे सकते हो, एक मोमेंटम दे सकते हो। तो बच्चों यही उम्मीद करता हूं कि रिमेनिंग 20 डेज में आप बिल्कुल भी हार नहीं मानोगे, सारे मॉक टेस्ट पेपर लगाओगे, कोचिंग के कोई भी टेस्ट मिस नहीं करोगे, 2021, 22 और 23 के सारे पीवाईक्यूज लगाओगे और हार नहीं मानोगे। ये जो 20 दिन है पर डे आप ऐसी पढ़ाई करोगे कि आप पर डे 8 नंबर अपना सिक्योर करने की कोशिश करोगे, ऐसे टॉपिक्स पढ़ोगे जिससे कि भैया 8 नंबर का आता है। अगर रिमेनिंग 20 दिन में अगर आप रोज 8 नंबर का भी पढ़ लेते हो तो 160 नंबर, 160 मार्क्स बेटा अभी भी आपके हाथ में है। आप प्रॉमिस करते हो, टिके रहोगे, हार नहीं मानोगे, तो अभी बेटा आप कमेंट कर सकते हो जे बी के विद दिल। मुझे अच्छा लगेगा कमेंट पढ़ के। मिलते हैं किसी नए सेशन में, किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय बाबा की, love you all, bye bye.